तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का दूसरा मैच और टूर्नामेंट का बावनवा मैच जो कि खेला जाएगा ब्लैक फाल्कॉन्स केसी यानी कि भाई BLF versus Machakos university KC यानी कि एमसीयू के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा ताकि भाई इस मैच को लेकर आपके दिमाग में, आपके जहन में कोई भी डाउट ना बचे और लगातार भाई इस मैच में भी आप जीएल में अच्छी खासी रैंक लेके आओ, प्लस स्मॉल लीग में भी आपका भाई आपको विनिंग करवा देगा। लास्ट मैचेज की बात करें जो कल के दिन के रिजल्ट रहे थे ना, वो यहाँ पर आप देख सकते हो, मतलब बेहतरीन से बेहतरीन रिजल्ट आपके भाई ने आपको निकाल के दिया, इससे ज़्यादा क्या ही चाहिए भाई। यहाँ पर आप देख सकते हो ये सिर्फ कल कल के रिजल्ट है और ये भी भाई मतलब दिन हमारा थोड़ा एवरेज सा रहा था, मैं ये नहीं बोल रहा हमारा बहुत ही बेहतरीन दिन गया था तब है भाई ये हाल। तो अगर हमारा दिन बेहतरीन रहता ना तो भाई और भी खतरनाक रिजल्ट्स आ सकते थे। अब यहाँ पर देखिए इस मैच में आपके लिए 25 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है। अब इस जीएल में आपको 6 जीएल की टीम मिलेंगी। देखिए अपना काम है मतलब जीएल के ऊपर मेन फोकस करना, ठीक है। स्मॉल लीग तो मैं विन करवा दूंगा, उसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, बट जीएल के ऊपर मेन फोकस करना। यहाँ पर आप देखिए जो कि कोई भी मैच है ना उसकी कम से कम मैं आपको पाँच या छः जीएल की टीम देता हूँ किसी भी मैच की। यहाँ पर आप देख सकते हो हर मैच की पाँच या छः आपको जीएल की टीम्स दे दे मतलब देता दिखूंगा ही दिखूंगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ भाई टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जीएल की टीम्स भाई after starting seven after lineup ही मैं आपको देता हूं। क्योंकि भाई मान लो कि अगर अभी मैं आपको जीएल की टीम बना के दिखा दूं और उसमें मान लो दो प्लेयर नहीं खेलते मिले, कोई को दो कॉमन प्लेयर, तो आपकी छः की छः टीम वेस्ट हो जाएंगी। इसीलिए भाई लाइनअप्स आउट होने के बाद मैं आपको टेलीग्राम पर, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, छः जीएल की टीम मैं आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ, ठीक है। इसीलिए मैं अब आपको बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। अब आप बोलोगे भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करना है, तो भाई इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें भाई आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, या फिर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर मान लो लिंक वर्क ना करे तो आपको क्या करना है, आपको सीधा सर्च करना है एट the rate लगाकर केपीएम टीम और सारे स्मॉल लेटर्स में लिखने हैं आपको, सारे के सारे स्मॉल लेटर्स में। यहाँ पर आपको जो टॉप पर चैनल दिख रहा है ना, जो यूजर नेम आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो यूजर नेम है at the rate K P M team, ये बिल्कुल सेम होना चाहिए। और अदरवाइज भाई यहाँ पर देखिए जो यूजर नेम अगर सेम नहीं हुआ ना तो भाई जो ये नीचे चैनल दिख रहे हैं ना, ये फेक चैनल ये आपको दिखेंगे और भाई इनके ऊपर आप ज्वाइन हो जाओगे तो फिर कोई फायदा नहीं है। ये बिल्कुल फेक चैनल है मेरे नाम पर, ठीक है। इसी चैनल पर आपको आकर ज्वाइन होना है। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में। तो दोनों टीम्स की पॉइंट्स टेबल में एक बार पोजीशन चेकआउट करते हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो नंबर आठ पर आपको दिख रही है ब्लैक फाल्कॉन्स।
आठ मैच इन्होंने खेले, दो मैच इन्होंने जीते, पांच मैच इन्होंने हारे, एक मैच इनका भाई यहाँ पर नो मतलब टाई में गया या नो रिजल्ट में, जो भी आप बोलना चाहो। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो माइनस सेवेंटी वन का इनका स्कोर डिफरेंस है और यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल इनके तेरह पॉइंट है। नीचे आपको दिखेंगे ग्यारहवीं पोजीशन पर एमसीयू यानी कि माचाकोज यूनिवर्सिटी वाले, इन्होंने भी आठ ही मैच खेले, एक मैच इन्होंने जीता, छह मैच इन्होंने हारे, एक मैच इनका भी भाई टाई या फिर नो रिजल्ट में रहे, लेकिन इनका स्कोर डिफरेंस बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, ठीक है, मतलब नेगेटिव साइड में आई। यहाँ पर आप देख सकते हो माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी वन का इनका स्कोर डिफरेंस है। इसके अलावा यहाँ पर पॉइंट्स की बात करें तो वो भी आपको आठ दिखेंगे, तो थोड़ा सा स्लाइटली फेवर आप यहाँ पर ब्लैक फाल्कन्स की टीम को दे सकते हो, बट मैं फिर भी बोलूँगा कि एक बैलेंस टीम बनाइएगा। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में। मैच भाई काफ़ी ज़्यादा शानदार है। यहाँ पर चलिए स्टार्टिंग सेवन की बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की। तो सबसे पहले भाई मैं बात करता हूँ यहाँ पर बीएलएफ की स्टार्टिंग सेवन की, उसके बाद चलेंगे भाई एमसीयू की स्टार्टिंग सेवन की तरफ। तो डिफेंस सेक्शन में यहाँ पर केविन वीरा आपको दिखेंगे जो कि बहुत ही शानदार प्लेयर है, यहाँ पर आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे भाई एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से भाई आप देखिए केविन वीरे को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच की बात करें तो दो टैकल करके आ रहा है, बहुत ही शानदार प्लेयर है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आप इन्हें अपनी टीम में रख भी सकते हो। इवन भाई आप इन्हें सी वी सी भी बना सकते हो जीएल मिनी जीएल में। वहीं अगर बात करें के थाईलैंड की तो लास्ट के दो मैच में इन्होंने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, उससे पहले वाले मैच में फ्लॉप रहे और उससे पहले वाले मैच में भी अच्छी परफॉर्मेंस है, तो आप इन्हें भी अपनी टीम में रख सकते हो। GL mini GL plus small league मैं तो दोनों जगह इन्हें रिकमेंड करूंगा। बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। यहाँ से अगर बात करें तो जे ओरा आपको दिखेंगे जो लास्ट मैच में पांच टैकल करके आ रहे हैं, जो कि बहुत ही शानदार है। इसके अलावा जे सिंडेला आपको दिखेंगे जो लास्ट मैच में अगेन भाई यहाँ पर तीन टैकल करके आ रहे हैं, बट इन्हें मैं रिकमेंड करूंगा कि जीएल मिनी जीएल में ही ट्राई कीजिएगा। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर केविन ओडिया की, तो ये भाई बहुत सारे मैचेस से मिसिंग है, मतलब खेले नहीं है, और बट जो लास्ट के दो मैच खेले थे ना उसमें कमाल परफॉर्मेंस करके गए थे। इसके अलावा यहाँ पर आपको और तो कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं दिखेगा। यहाँ पर अगर बात करें तो एस अमोलो आपको दिखेंगे जो भाई खतरनाक रेडर भाई बहुत ही शानदार प्लेयर है। यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट मैच में भी अट्ठाईस टच पॉइंट प्लस भाई यहाँ पर नौ बोनस पॉइंट इन्होंने निकाले हुए, तो बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा शानदार प्लेयर है। वी मुतूरी की बात करें तो इन्हें भी आप अपनी टीम में रख सकते हो। यहाँ पर ये आपके लिए GL mini GL plus डिफरेंशियल पिक एसएल में भी काम आ सकते हैं, बट जीएल में न्यूजीएल में ऐसे प्लेयर्स आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के कंपैरिजन में। अब अगर यहाँ पर भाई बात करें एमसीयू की टीम की, तो इनकी तरफ से भाई आपको रेडिंग में कोई भी शानदार प्लेयर नहीं दिखेगा। एक यहाँ पर भाई किवुवा को तो आप जरूर अपनी टीम में थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये बंदा रह रह के ना अच्छी परफॉर्मेंस दे जाता है, बट इसके अलावा और तो कोई भी प्लेयर यहाँ पर आपको अच्छा नहीं देखने को मिलेगा। जे मकाओ की बात करें तो लास्ट मैच में अगेन फ्लॉप रहा है। एम मोंडो की बात करें तो इन्होंने यहाँ पर आप देख सकते हो एक टैकल किया है लास्ट मैच में। इससे ऊपर आप देखोगे यहाँ पर भाई डी मुटिंडा को, तो डी मुटिंडा ने भी कुछ खास कमाल नहीं किया है इस सीजन, और ये भी भाई आपके लिए फ्लॉप प्लेयर में ही शामिल रहेंगे। इनकी तरफ से भाई ऑलराउंडर सेक्शन में दिखेंगे ए मूसा। ए मूसा भाई हर मैच में भाई बंदा कमाल, लाजवाब, मतलब बहुत शानदार खेल दिखा रहे हैं, लेकिन जो जे कियोको है ना वो भाई स्टार्टिंग की परफॉर्मेंस को आगे कंटिन्यू नहीं कर पाया और यहाँ पर भाई अभी बिल्कुल एवरेज से एवरेज परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, प्लेयर काफ़ी अच्छा है बट परफॉर्मेंस नहीं निकाल पा रहा। बी किलू की बात करें तो ये भाई लास्ट मैच में आप देख सकते हो अच्छी परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। तीन टच पॉइंट इन्होंने निकाले भाई, दो बोनस पॉइंट, दो टैकल, यानी कि परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है। आप चाहो तो इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो, ठीक है। ए मूसा यहाँ से मस्ट पिक रहेगा। ए मूसा भाई आपको रेडिंग डिफेंस दोनों काम करके देगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह पॉइंट रेडिंग में, इसके अलावा यहाँ पर नो टैकल डिफेंस में इन्होंने करके दे रखे हैं। अब अगर यहाँ से भाई बात करें डिफेंस सेक्शन में तो एस माम्बो अगर खेलते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। लास्ट मैच खेले नहीं है उससे पहले भाई यहाँ पर बीच बीच में आके अच्छी खासी परफॉर्मेंस दे रखी है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। इसके अलावा डी मवेंद्रा की बात करें तो ये भी आपके लिए बहुत ही शानदार प्लेयर रहेंगे। लास्ट के दो मैच में काफ़ी कमाल करके आए हैं, सब्सटीट्यूट के तौर पर आए थे और नो टच पॉइंट प्लस भाई यहाँ पर दो टैकल इन्होंने किए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ से अगर बात करें तो यहाँ पर आप देखो तो पांच टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और इसके अलावा एक टैकल इन्होंने किया हुआ है। अब चलिए भाई बात करते हैं टीम की, तो टीम मैं आपको अभी बना के दिखाता हूँ। यहाँ से अगर बात करें तो के वीर है, के तैलन और नीचे आपको दिखेंगे डी मवेंदुआ आपको यहाँ से दिखेंगे। ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। अब बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो ए मूसा को मैं अपनी टीम में रखूंगा और जे ओरा को अपनी टीम में रखूंगा। दोनों बहुत ही शानदार प्लेयर है, इन्हें ही अपनी टीम में अभी के लिए मैं लेके चल रहा हूँ। यहाँ से अगर बात करें तो भाई एस अमोलो मेरे को इंपॉर्टेंट प्लेयर लग रहा है। इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरा प्लेयर है ना वो यहाँ से भाई अभी के लिए मैं किवुवा को लेके जा रहा हूँ। इसकी जगह पर आप एक एक्स्ट्रा और डिफेंडर लेकर जा सकते हो, जैसे कि मान लो कि आपको खेलते दिख जाए एस माम्बो, आप इनको लेकर जा सकते हो, ठीक है। अदरवाइज भाई यहाँ से फिर मैं ट्राई करूँगा किसको, किवुवा को। तो अभी के लिए चलिए मैं किवुवा को ही ले लेता हूँ। सीवीसी की बात करेंगे। अब देखिए कैप्टनसी में नो डाउट यहाँ पर मूसा को मैं कैप्टन दे दूंगा, लेकिन भाई यहाँ पर एक चीज़ बता दूं, अगर स्टार्टिंग सेवन में मूसा रहेंगे तो ज़्यादा चांसेज रहेंगे कि इन्हें मैं कैप्टन दूं, अदरवाइज भाई इन्हें फिर मैं वीसी दूंगा, क्योंकि सब्सटीट्यूट लिस्ट में भाई पता नहीं खेलने आएंगे नहीं आएंगे।
उस कंडीशन में कैप्टन दे दूंगा एस अमोलो को, जल लगातार अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और अगर मान लो कि ये मूसे नहीं खेलता है तो उस कंडीशन भाई जे ओरा आपका वीसी होना चाहिए। और डिफरेंशियल वीसी की बात करें तो केविन वीरा आपके लिए बहुत ही शानदार प्लेयर रहेगा। टीम प्रीव्यू की बात करें तो वो आप यहाँ से देख सकते हो, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है। कोई भी अगर चेंजमेंट होता है दोस्त तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। स्मॉल लीग की फाइनल टीम प्लस भाई 25 लाख रुपए के लिए जो एस जी एल की भाई 6 जी एल टीम है ना, वो भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी। तो यहाँ से आप इस टीम को सेव कर लीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।